Assalamualaikum guys तो कैसी हैं आप सब दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब खैरी से होंगे ठीक होंगे और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Infinix Note 12 का review एक ऐसा review जिसमें आपको पता चल सके कि यार इस smartphone को buy करना चाहिए नहीं करना चाहिए क्या हमें इस price के अंदर value देने वाली device है या नहीं होने वाली दोस्तों आज की स्वीडियो में आपको clear अपने opinion बता दो कि आपको इस smartphone को buy करना चाहिए नहीं करना चाहिए और इसकी जगा आपको कौन सा smartphone buy करना चाहिए दोस्तों ये smartphone एक ऐसा smartphone जिसकी price क 30,000 पाकिसान के अंदर देखने को मिलेगी और देखने हैं तो दोस्तों इस smartphone के अंदर जो हमें 6.67 G's का फुल एच्टी प्रस देखने के साथ अमोलेड पैनल देखने को मिल जाते है एक बात मैं आपको ये बताता चलूँ के इस smartphone का पैनल एक अलग लेवल का इक हाई लेवल का वैल्यू अच्छी देने वाला पैनल दिया गया इस smartphone में ज्यादा तर अब इन फ्रिक्स के जितने भी smartphone देखने को मिल जाते थे जो इतनी खास वैल्यू देने वाला smartphone नहीं था लेकिन इन फ्रिक्स रे इस पार अपनी Note 12 सीरीस के अंदर आमोलेड पैनल दिया है और ये एक अलग लेवल पर देखने को मिल जाती है वो मैं 10 आफ 10 नमबर देने की कोश्ची करूँगा लेकिन दोस्तों एक चीज़ के लिए ये भी है कि स्मार्ट्रूम की जितनी स्क्रीन बड़ी आपको देखने को मिल जाती है मेра पॉइड यह रहता है कि स्माट्रूम का डिजाइन कीस तरह रहा है… देखर वई इस स्मार्ट्रूम का अगर डिजाइन देखा जाना तो तो एक अलग लेवल पर है देखें इस smartphone पे अगर आप बिल्कुल बात आ जाती ही केस की आप केस पी स्वेस ले किसरे की साथ उसकार करते हैं तो कोई स्माटफून को तो जी बिल्ट के समय हुआ नहीं गाँ तो यह आप सब्सक्राइब का नाइस स्वार्ट अर प staringsonson नहीं है के पर व्लदया कि श्चार तो को फोर मतलब चुटे चुटे चुट तिंपनी के साथ एक भी को मिलेगा जो के लंबाई के अंदर देखनी को मिलता है और अच्छी मार्ट यह भी है कि स्मार्फून को जो वालिय में आप खुद भी वढ़ा सकते हो अच्छी आवास कर सकते हैं और जात में आप अपने वास क काफी इंप्रूव कर सकते हैं दोस्तों इस स्मार्फून में अगर देखा जाए तो यहां पर आपको चार्टिर भी लगा रहें सकते हैं उसके बाद यहां पर हैंड फ्री भी लगा सकते हैं लेकिन बॉक्स के अंदर आपको हैंड फ्री नहीं देखनी को मिलता है और बॉक पर फ्रेंग के पुनी सासा जो है वह देखने को मिलता है और एक चीज नोट यह करने है कि स्माट्फूंग की जो सलफी है वह आपको अंडर डिस्प्ले के अंदर देखने को मिलती है जो कि डिस्प्ले के अंदर ही देखने को मिल जाती है यह काफी बड़ी बात है और देखा करें सकती हैं उसके बाद हमें बार की बड़ा देखने को मलता है जो कि आ जाता है जो कि अच्छी को चाहिए के साथ बेट्र करने की कोशिश करता है और दोस्तों सेमरा में 2 Megapixel के अंदर देखने को मिल जाता है और ठंड जो है वो हमें QV Sensor देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों खास पाइंट यह भी है कि स्मार्फून में आपको Quad LED Flashlight देखने को मिलेगी जो कि आपको चार-चार LED Flashlight जो कि आपकी quality को और भी बेतर बनाने की कोशिश करती है अब दोस्तों यहाँ पर देखा जाए तो आपकी वीडियो उसमें अच्छी quality कुछ मैं samples आपके सामने रखता हूं जो कि आप देख सकते हैं यहाँ पर स्क्रीन पर भी देख सकते हैं जो कि आपको अच्छी quality के साथ देखने को मिलेगी वीडियो देखने को मिलेगी फोर्टू देखने को मिलेगी और यहाँ पर दोस्तों अभी हम outdoor आ चुके हैं आपके background को छोड़के आप यहाँ पर खुली सी हवा में आ चुके हैं जो कि यहाँ पर काफी अच्छी मतलब एक अलगी है लेकिन यहाँ पर छोड़े यार चीज़ को लेकिन यहाँ पर light चली गई है यार सीधी सी बात है और देखा जाए तो light जाने का बाद मैंने सोचा कि यहाँ पर वीडियो बना लेती है तो यह अच्छी ही बनेगी लेकिन दोस्तों मैं स्मार्टफून के बारे में यह बताना चाहता था कि स्मार्टफून की जो 5000 mh की बैटरी है अब 5000 mh की बैटरी एक इतनी बैटरी है जो कि आपके स्मार्टफून में अगर दिन भी आप पूरे दिन भी अगर यूज करते रहो ना तो इस स्मार्टफून में कहीं नहीं जाने वाली है और मेरे पर यह स्मार्टफून के साथ जो चार्जर दिया गया अगर आपके स्मार्टफून की बैटरी कम भी हो जाती है लेकिन चार्जर आपके साथ स्पोर्ट करने के लिए तयार है क्योंकि इस smartphone में आपको 33W की Fast Charging देखने को मिलती है वाई इस smartphone की खास बात ये भी है कि smartphone में जो आपको gaming performance है वो आपको ultra processor देखने को मिलता है और बात ये है कि आपके smartphone की gaming performance एक अलग level की होने वाली है देखें मैंने इसके साथ review बिल्कुल कर लिया है मैंने smartphone को gaming performance का और ये भी आपको मैं आपको बताता चलूँ कि smartphone का PUBG टेस्ट भी आपको चैनल पर देखने को मिल जाएगा अगर वो देखना चाते हो तो आप जा सकते हैं चैनल पर और देख सकते हैं कि उसमें किस तरह की speed आपको देखने को मिली है एक मतलब एक अलग लेवल की आपको देखने को मिली है और बात आजाती है दोस्तों इस smartphone के खास final decision की कि हमें इस smartphone को इस price के अंदर buy करना चाहिए यह नहीं करना चाहिए दोस्तों देखें अगर दोस्तों इस smartphone का design पसंद है आपको अगर आप इस smartphone का design से satisfy है तो आप इस smartphone को buy कर लिजे क्योंकि दूसरी जितनी भी चीजे हैं वो हमें एक अच्छी ही देखनी को मिली है क्योंकि 30,000 के अंदर अगर देखा जाए तो dollar की price बहुत high हो चुकी है और इस price के अंदर infinix ने 30,000 के अंदर launch किया इस device को तो और देखा जाए तो दोस्तों ये मेरा opinion जो है वो मैं आपको यही कहूंगा कि smartphone को buy कर लेना चाहिए और देखा जाए तो दोस्तों अवराल ये device एक best of best device होने वाली है बहुत दोस्तों अमीद करता हूँ कि आज की वीडियो आपको काफी पसांद आई होगी और वीडियो पसांद है इस वीडियो को एक लाइक चैनल को सब्सक्राइब तो चलिए गए तो मिलते हैं किसी नेक्स वीडियो नेक्स टॉपिक के साथ तब तक लिए अलाफीस